Hi, this is Aman. आज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं thirty day C challenge NIELIT O level students के लिए, जो जनवरी 21 में या जुलाई 21 में सी के एग्जाम में अपीयर होने वाले हैं। तो आपको जैसा पता है कि सी का पेपर काफ़ी मुश्किल होता है और स्टूडेंट्स को निकालने में काफ़ी दिक्कत आती है, तो उसी को ध्यान में रखते हुए हमने thirty day C challenge start कर रहे हैं। और ये सी का चैलेंज स्टार्ट हो रहा है दिसंबर ट्वेंटी दिसंबर वन को 2020 को। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो इसको करने में तो आप इसको ज्वाइन करें। और ये जो ट्रेनिंग होगी ये फ्री होगी और ये लाइव होगी, जिसकी टाइमिंग शाम को 7:30 टू 8:30 रोज क्लास होगी एक घंटे की। और उस एक घंटे की क्लास में हम क्या-क्या कवर करने वाले हैं ये देखते हैं। इस एक घंटे की क्लास में हम कवर हम अपने पूरे इस thirty day C challenge C language के चैलेंज में कवर करेंगे। रोज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करेंगे जो आपके एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है ना। तो thirty most important question cover होंगे या प्रोग्राम्स कवर होंगे इन 30 डेज में विद डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन, ठीक है। एक एक क्वेश्चन के बारे में हम बहुत ही आसान भाषा में आपको समझाएंगे ताकि आपको एग्जाम में करने में किसी भी तरह की कोई परेशानी ना आए। और ये जो 30 क्वेश्चंस हमने तैयार किए हैं ये हमने अपने एक्सपीरियंस का इस्तेमाल करते हुए किया है। हमने बताया बता चुके हैं आपको जैसे कि हम 10 से ज़्यादा C Programming के बैचेस बढ़ा चुके हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है पढ़ाई के बाद सी का पेपर निकाल चुके हैं और फर्स्ट अटेम्प्ट में निकाल चुके हैं। बस जरूरत इस चीज की है कि आपको डेडिकेशन से ये 30 डे सी का जो चैलेंज है इसको अच्छे से रोज इसको आपको अटेंड करना है और जितना भी हम बताएं उसको अच्छे से आपको करना है। अब ये 30 दिन की मेहनत तो सी का पेपर निकालने के लिए करनी ही पड़ेगी अगर आप सही बात चाहते हैं ओ लेवल डिप्लोमा को पास करना, तो इतना तो आपको करना पड़ेगा। बाकी फिर अगर हम बात करें और हम क्या करने वाले हैं इस एक जो एक घंटे की रोज क्लास होगी उसमें और हम क्या पढ़ाएंगे, उसमें और हम देखेंगे 10 इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। आपको पता है बिना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के जो है कोई भी पेपर NIELIT का आप नहीं निकाल सकते हैं। जैसे आप पता है कि अब आपका NIELIT में रूल हो गया है कि अगर 40 मार्क्स का है ऑब्जेक्टिव का पेपर तो जिसमें 20 मार्क्स आपको आने ही चाहिए, तभी डिस्क्रिप्टिव वाला पोर्शन चेक होता है।
तो आप इसलिए ऑब्जेक्टिव स्टूडेंट्स जो है दिक्कत क्या आती है, वो ऑब्जेक्टिव बहुत गलत कर देते हैं क्योंकि उनको क्लियर नहीं होते हैं। तो ऑब्जेक्टिव भी हम रोज टेन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कवर करेंगे, जिसमें कभी हम एमसीक्यू कवर करेंगे, जिसमें कभी हम ट्रू फॉल्स कवर करेंगे, कभी हम मैच द फॉलोइंग कवर करेंगे और कभी जो है हम fill in the blanks cover करेंगे। जैसा आपको पता है कि चार पार्ट में आता है ऑब्जेक्टिव का पेपर, तो ये सारी चीजें कवर करेंगे। तो इस तरह का रोज टेन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कवर करेंगे। तो आप समझ सकते हैं कि थर्टी डेज में आपके थ्री हंड्रेड ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। और अगर आपने thirty three hundred objective question cover कर लिए तो आप बहुत आसानी से थर्टी प्लस ऑब्जेक्टिव में मार्क्स ला सकते हैं। और थर्टी जो हम मोस्ट इंपॉर्टेंट और क्वेश्चंस और प्रोग्राम्स देने वाले हैं, उसमें अगर आपके जो है उस थर्टी में अगर आप मान लीजिए कि कुछ नहीं, उस थर्टी में अगर आपके मान लीजिए पांच क्वेश्चन भी आ गए, हम बहुत नहीं कह रहे हैं कि वो पांच क्वेश्चन भी आ गए, तो अगर वो पांच क्वेश्चन भी आ गए आपके, तो आराम से आप एक क्वेश्चन छह या सात नंबर का होता है, तो छह सात नंबर, अगर हम सात नंबर का भी एवरेज रख रहे हैं तो seven seven five thirty five, thirty five marks आपके सॉलिड इधर हो गए और आप उधर आपके ऑब्जेक्टिव कवर हो गए, थर्टी वो हो गए, तो थर्टी और थर्टी फाइव मिनिमम सिक्सटी फाइव आपके ऐसे ही हो गए। और ये तो हमने फाइव क्वेश्चंस तो हमने बहुत मिनिमम बताए हैं, ठीक है ना। इस थर्टी में जो है ये आपके काफी जो है टेन टू फिफ्टीन, मतलब हमारे हिसाब से टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चंस उसमें पार्ट में क्वेश्चन आते हैं ना, तो टेन टू फिफ्टीन क्वेश्चंस वहां पे कवर होने चाहिए, क्योंकि वो कई पार्ट में भी हो जाते हैं। तो वो अगर जो है टेन आ गए तो तो आपके बहुत बहुत कवर हो जाएगा, मतलब ऑलमोस्ट सब कुछ कवर हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है हंड्रेड मार्क्स के पेपर में आप बहुत आसानी से फिफ्टी मार्क्स ला सकते हैं। बस जरूरत इस चीज की है कि आप रेगुलर जितने भी इसमें हम सेशंस देने वाले हैं, थर्टी सेशंस देने वाले हैं, वो सारे आप रेगुलर अटेंड करें। और इसके अलावा हम आप लोगों को ये असाइनमेंट भी देंगे हर क्लास के बाद, ताकि जितना हमने पढ़ाया है, जितना भी हम एक लेक्चर में पढ़ाएंगे, आप नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट होने से पहले उतनी चीज तैयार जरूर कर लें, ठीक है। तो थर्टी डेज सिर्फ आपको देने हैं और बहुत आसानी से सी का पेपर निकाल सकते हैं। हम जानते हैं बहुत सारे ऐसे लोग हैं, हमने देखा है स्टूडेंट कि जो है दो दो तीन तीन साल सी का पेपर नहीं निकाल पाते हैं। इवन कई बार तो ऐसा होता है कि स्टूडेंट जो है पांच पांच साल पूरा उनका टाइम पूरा हो जाता है, उनको रजिस्ट्रेशन फिर से कराना पड़ता है, फिर भी सी का पेपर नहीं निकाल पाते हैं। इसलिए ऐसा आप लोगों के साथ ना हो, आप लोग फर्स्ट टाइम में निकालें और अगर आपका पहले नहीं निकला है तो इस बार जरूर क्लियर कर लीजिए, ठीक है ना, क्योंकि आपको जैसा पता है कि आगे फिर आपको सी का पेपर देने को भी नहीं मिलेगा जुलाई इक्कीस के बाद। इसलिए जरूरी है कि आप इसको जनवरी इक्कीस में ही निकाल लीजिए, ठीक है ना। तो इसके लिए आपको ये 30 डे सी चैलेंज आपको लेना है। और एक चीज और देखिए, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको सी का बेसिक भी नहीं क्लियर है, तो जिनको बेसिक भी नहीं क्लियर है उसके लिए हमने जो है 40 लेक्चर का पूरा सी का कोर्स बनाया हुआ है। लेकिन वो तो फिर आप हमारे इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पर जाएंगे उसको तो आपको परचेज करना पड़ेगा, लेकिन उसी उसी के 10 लेक्चर्स हमने जो है यूट्यूब पर डाले हुए हैं, और जिसमें का आप जो है उसके शुरू के 10 लेक्चर जिसमें हमने पूरा बेसिक कवर किया है, तो वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप इसी डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया हुआ है, आप वहां पर जाकर एक एक लेक्चर सारे आप ले सकते हैं, वो 10 लेक्चर्स। और जब वो आप 10 लेक्चर्स ले लेंगे तो आपका पूरा जो है तैयार हो जाएगा, ताकि आप जो है किसी भी तरीके का जो भी हम पढ़ाएंगे वो बहुत आसानी से आपको समझ में आएगा। लेकिन हम कोशिश करेंगे कि जो है आपको जो भी क्वेश्चन समझाएं पूरा बेसिक से समझाएं, ताकि आपको सारी चीजें क्लियर हों, ठीक है। तो अगर आप वो जो उस, उसमें में के टेन क्वेश्चन टेन लेक्चर्स देख लेंगे तो वो आसानी है। अगर नहीं भी देख पाते हैं तो शुरुआत के 5 लेक्चर जरूर देख लीजिएगा उसमें में के उस हम ये सी चैलेंज स्टार्ट करने से पहले। चलिए ठीक है, उम्मीद करते हैं सभी लोग जो है दिसंबर 1 को 7:30 पर जो है मिलेंगे। और इस बात का जरूर ध्यान रखिए, अगर जो भी स्टूडेंट हैं आप लोगों के आप, आप लोगों के कांटेक्ट में जिनका सी का पेपर रुका हुआ है या नहीं निकल पाया है या जनवरी 21 में देना है, तो सभी लोगों को ये वीडियो जरूर आप भेजें ताकि सभी स्टूडेंट जनवरी 21 में सी का पेपर बहुत आसानी से निकाल लें। हाँ, एक चीज और, जो भी स्टूडेंट 30 डे सी चैलेंज लेना चाहते हैं सभी लोग कमेंट जरूर करें। जो भी दिसंबर 1 से स्टार्ट होने वाला सी चैलेंज ज्वाइन करने जा रहे हैं तो कमेंट करें ताकि हमें पता चले कि कितने स्टूडेंट्स इस सी चैलेंज को लेने वाले हैं। तो चलिए ठीक है, मिलते हैं दिसंबर 1 को। Good bye, take care.